My Mini Bagicha में मेरे सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। होप आप लोगों के गार्डन में भी ऐसे ही रंग बिरंगे फूल खिल रहे होंगे। तो कैसा लग रहा है आपको मेरा गार्डन? बिल्कुल बहुत ही सुंदर हो रहा है इस टाइम पे और बिल्कुल मन नहीं करता नीचे जाने का, क्योंकि ये टेरेस गार्डन है तो मन करता है मेरा कि मैं यहीं देखती रहूँ इन फूलों को। तो इसलिए मैंने सोचा एक वीडियो आप लोगों को बना के डाला जाए और अपडेट्स दी जाए कि इस टाइम पे विंटर गार्डन मेरा कैसा चल रहा है। तो पूरी रफ्तार पे है मेरा विंटर गार्डन, बहुत अच्छे फूल खिल रहे हैं। इतने तो मेरे विंटर में भी नहीं खिले थे जितने इस समय पे खिल रहे हैं। और ये जो समय है ना बहुत ही अच्छा होता है प्लांट्स के लिए, क्योंकि इस समय का जो क्लाइमेट होता है उसमें धूप भी होती है और साथ में ठंडा भी होता है, तो इसलिए ये बहुत ही अच्छा है। और धूप होने की वजह से आप लोगों को एक चीज़ का बहुत ही ध्यान रखना है कि इनमें पानी बिल्कुल सूखने ना पाए। अगर एक बार भी इनमें पानी सूखा तो ये वहीं मुरझा जाते हैं और आगे सर्वाइव नहीं कर पाते। तो बस इनकी केयर बहुत करनी होती है इस टाइम पे। तो मैं डेली इसमें पानी सुबह ही दे जाती हूँ, जिससे कि दूसरे दिन यानी 24 घंटे तक इनमें पानी बना रहता है। और ये देखिए मेरे बहुत ही सुंदर डॉग फ्लावर, ये सबसे पहले लगाए थे मैंने। एक बार इनका फूल चला गया था, मैंने इनकी कटिंग कर दी और दोबारा बहुत ही अच्छी तरीके से फूल आया है और बहुत प्लांट जो है ना बहुत बुशी हो गया है। और यहाँ कुछ प्लांट जो थे वो साल्विया के लगे थे तो वो चले गए थे, मतलब ख़त्म हो गए थे, तो मैंने उसमें पिटोनिया लगा दी और बहुत ही सुंदर खिल रही है। और सारी की सारी बोगनबेल जो है वो भी ब्लूमिंग के लिए तैयार हो चुकी है। तो जब तक होली आएगी तो पूरे गार्डन में रंग बिल्कुल होली की तरह ही बिखर जाएँगे। और साल्विया प्लांट जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं ना इसको कभी अपने गार्डन में ऐड नहीं करती थी, लेकिन फ़र्स्ट टाइम मैंने जब ऐड किया, एक दो पौधे लाती थी मैं, बहुत ज़्यादा नहीं लाती थी। और एक दो अब की बार तो मैंने बहुत पौधे लगाए और जो पौधे थे वो बहुत ही अच्छे चले, मतलब स्टार्टिंग से चल रहे हैं और अब तक भी चल रहे हैं। और इनको ना कम धूप वाला एरिया पसंद है, जो कि ये वाली मेरी जो टेरेस है उस पर बहुत मतलब ज़्यादा धूप नहीं आती, तो बहुत अच्छी चल रहे हैं ये। और सारी की सारी बोगनबेल जिसकी मैंने कुछ समय पहले ना कटिंग कर दी थी, बहुत ज़्यादा झाड़ी जैसी हो रही थी और फूल इस पर आके मतलब सब झड़ चुका था, तो फिर मैंने इसकी कटिंग करी। और कटिंग करने के बाद जब इसकी इस पर फूल आए ना तो बहुत ही अच्छे फूल आ रहे हैं और आपको कुछ दिनों बाद बहुत सारे फूल देखने को मिलेंगे। और ये मेरी पिटोनिया जो कि मैंने जो मैंने इसमें मैरीगोल्ड लगाए थे सारे प्लांट प्लांटर्स में, सॉरी, तो इनमें अब मैंने पिटोनिया लगाई है और सारी की सारी पिटोनिया बहुत ही अच्छी अब आने वाली है। तो आपको मेरे गार्डन में अब बहुत टाइम तक फूल दिखाई देंगे, मतलब अप्रैल तक तो मे बी फूल ही फूल दिखाई देंगे अगर मैंने अच्छे से केयर कर पाई इनकी। तो यहाँ देखिए आप कितनी प्यारी पिटोनिया खिली है और इसी तरीके से दो कलर में ज़्यादातर आपको प्लांट देखने मिलेंगे पिटोनिया के, और बड़े ही हेल्दी प्लांट है ये।
और साथ में ये जो पेंजी है, ये तो मैंने स्टार्टिंग में लगाई थी, लेकिन अब बहुत ही बहुत ज़्यादा प्यारी हो रही है क्योंकि मैं इनकी पिंचिंग करती रहती हूँ। फ्लावर्स जैसे मर जाते हैं तो उनकी पिंचिंग करती रहती हूँ तो उतने ही अच्छे फूल आपको दिखाई देंगे। और कभी-कभी बहुत ज़्यादा लोचा हो जाता है पानी का, जैसे ये छोटी-छोटी सी जो ट्रे है ना, इनकी डेप्थ बहुत कम है तो ये बहुत जल्दी सूख जाती हैं, तो मुझे बीच-बीच में कभी-कभी आके देखना पड़ता है। और ये देखिए डबल पिटोनिया है, बहुत ही सुंदर इसका फूल होता है। तो दो तरीके की पिटोनिया आती है कि ये सिंगल पिटोनिया और ये डबल पिटोनिया। तो अगर आपने भी, अगर आपके यहाँ जैसे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी हो और प्लांट अच्छे ना हो पाए हो तो इस समय पे आप कुछ प्लांट्स ला के लगा सकते हैं, जैसे ये पिटोनिया वगैरह, ये बहुत लॉन्ग टाइम तक चलती है। डाइंथस लगा सकते हैं आप, बर्बीना लगा सकते हैं। तो इस तरीके के प्लांट जो है ना वो अप्रैल मार्च तक बहुत अच्छे चलते हैं, तो अभी भी आप लगा सकते हैं, बहुत अच्छे रेटों पे मिल जाते हैं। और सारी की सारी पिटोनिया मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितनी अच्छी हो रही है, बहुत ही हेल्दी प्लांट हो रहे हैं। और जितनी भी मेरी बॉगन बेल है ये भी बहुत ही सुंदर हो रही है। और बॉगन बेल ना इतने अच्छे इसमें फूल आते हैं, बहुत प्यारी लगती है। बस थोड़े समय के लिए जैसे झड़ जाते हैं पुराने होके फूल, फिर दोबारा से आ जाते हैं कुछ समय बाद। तो ऑलवेज़ इसमें आपके मतलब जो गार्डन है उसमें रंग बिरंगे फूल बने रहेंगे अगर आप बॉगन बेल लगाते हैं। और साथ में ये बड़े बड़े से जो टब वाले प्लांटर है ना, इनमें भी मैंने इस तरीके से मिक्स मैच करके प्लांट लगाए हैं और बहुत ही अच्छे चल रहे हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो इस समय मेरे गार्डन में बहुत सारे रंग हैं, तो आप भी अगर नहीं आपने लगाया है तो कुछ प्लांट्स ला के लगा सकते हैं और प्लांट्स का के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए मेरी हैंगिंग बास्केट, इनमें भी कुछ में पिटोनिया लगी है, कुछ में पेंजी लगाई है मैंने ड्रॉप वाली, तो वो बहुत ही अच्छी चल रही है। तो हैंगिंग बास्केट में पेंजी और पिटोनिया दोनों ही प्लांट बहुत अच्छे चलते हैं। और हाँ दोस्तों, मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ कि मेरा अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। अगर आप भी इंडोर प्लांट्स लगाने के शौकीन हैं तो ये सब काम बहुत ही जल्दी कर लीजिए, जो कि आपके बहुत ही काम आएंगे। और यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ अपनी हैंगिंग बास्केट, जो कि बिल्कुल पक्की परमानेंट हैंगिंग बास्केट है। और विंटर में देखिए ये इसी जगह पर टंगी हुई थी ये टेरेस में, लेकिन ये थोड़ा सा शेडी एरिया है तो बहुत ही अच्छी चल रही है। कुछ एक प्लांट हैं जिन पर मैं ध्यान नहीं दे पाई थी, तो हो सकता है वो थोड़े से डल पड़ गए, उनको मैंने साफ़ सफाई करके टांग दिए। लेकिन मेरे सारे ही हैंगिंग बास्केट बहुत अच्छे हैं जो परमानेंट है, तो इस तरीके से ख़राब नहीं हुए कोई भी, तो बहुत ही अच्छे चल रहे हैं। तो आप भी थोड़ी सी केयर करें और इनके नेचर को ज़रूर जानें कि प्लांट्स को किस तरीके के चीज़ें पसंद हैं, क्या कैसा क्लाइमेट पसंद है, इनको कैसा प्लेस चाहिए। सबसे पहले अगर आप ये जान जाएंगे ना तो आपके प्लांट बहुत अच्छे चलेंगे। और मैं दिखा रही हूँ कि ये देखिए फाइकस के प्लांट में कितनी अच्छी पत्तियों की ग्रोथ हो स्टार्ट हो गई है। तो अब सारे ही प्लांट्स में बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। तो आप जो मैंने पहले वाला वीडियो बनाया है उसको आप ज़रूर देखें कि मैंने क्या-क्या डाला है, जिससे आपके प्लांट भी बहुत अच्छे से चल पाएँ। और जाड़ों में देखिए उनको कोई भी खाद पानी नहीं दी जाती है, तो अब बहुत ही ज़्यादा अच्छा समय जब उनको खाद पानी दी जाए। और यहाँ देखिए मेरे ट्रे में जितने भी स्पाइडर प्लांट लगे हैं, ये बहुत ही अच्छे, बहुत हेल्दी चल रहे हैं। और अगर आपको देखिए वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा और ज़रूर बताइएगा कि किस तरीके के वीडियो आप देखना चाहते हैं। और यहाँ देखिए कुछ प्लांट के हाल मेरे बड़े ही बुरे हो गए हैं, जैसे कि ये डफन बेकिया प्लांट है तो इसकी पत्तियाँ ना गल जाती है, लेकिन अब नई पत्तियाँ आनी स्टार्ट हो गई हैं तो फिर से ये आपको हरा भरा और बहुत ही सुंदर दिखाई देगा। तो डफन बेकिया प्लांट का ऐसी है और इतने बड़े बड़े प्लांट को मैं अंदर भी नहीं शिफ्ट कर पाती हूँ। और अंदर जितने भी प्लांट रखे थे ना मैंने, बहुत ही अच्छे चल रहे हैं। और यहाँ जो मेरी ये मांडविला की बेल है, मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपने नहीं लगाई है तो आप इसे ज़रूर ज़रूर लगाइए। ये देखिए आप पूरी गर्मी तो ये भर के फूल देती है और जाड़ों में भी इसने मेरा बिल्कुल भी साथ नहीं छोड़ा है। इस पे जो आपको फूल दिखाई दे रहे हैं ना, ये पूरे जाड़ों इस तरीके से थोड़े बहुत फूल रहे हैं और जो आपको ऐसे थोड़ी ग्रोथ अभी कम दिखाई दे रही है तो अब बहुत अच्छी ग्रोथ होगी, इसमें बहुत सारे फूल देखने मिलेंगे। और ये देखिए, ये भी नई नई पत्तियाँ हैं सेफलेरा प्लांट पे। और आपको बता दूँ कि ये देखिए, इसमें बिल्कुल भी कोई नुकसान नहीं हुआ क्योंकि ये शेड में रखा हुआ है, बरामदे में रखा हुआ है, तो इस तरीके से मेरे प्लांट बहुत ही अच्छे चल रहे हैं। तो इसी के साथ साथ आप भी अपने गार्डन का बहुत सारा ध्यान रखें। Okay friends, take care, bye.